सावन महीने के शुकल पक्ष की पूर्णी मातित्थी को रक्षा बंदन का त्योहार मनाया जाता है इस दिन बहने भाई की कलाई पर स्नेह और प्रेम का सूत्र बांधते हुए भाई की लंबी उम्रकी कामना करती है इसके बदले में भाई उन्हें रक्षा का वचन देते हैं रक्षा बंदन का त्योहार इस वर्ष 11 अगस्त को मनाया जाएगा जोतिश के जानकारों का कहना है कि इस बार रक्षा बंदन पर बद्रा का साया रहेगा मद्रावे भूल कर भी भाई की कलाई में बहनों को राकी नहीं बाननी चाहिए इसी ब्रहम के चलते लोकवाने के टीम बीलवाडा के प्रसिज जोतिशी पंडित अशोक व्यास के पास पहुची जहां पंडित अशोक व्यास ने लोकवानी से खास बाचीत करते हुए कहा कि इस बार रक्षा बंदन के त्योहार को लेकर विबिन प्रकार की ब्रातिया हमें देखने को मिल रही है वैसे इस बार रक्षा बंदन के दन शुकल पक्ष की चदुर दशी है उसी दिन पूर्णिमा को सुबह 10.38 पर शुरू हो जाएगी जो 12 अगस्त को सुबह 7 बच कर 2 मिनिट तक रहेगी ऐसी मान्यता है कि रक्षा बंदन के पर्व पर भद्रा का दोश होता है तो भद्रा में बहने अपने भाई की कलाई पर राखी नहीं बांधती है इस बार रक्षा बंदन के दिन भद्रा का साया है भद्रा को लेकर कुछ गणितकार यह मानते हैं कि इस बार पूछ काल की यानी पाताल लोग की भद्रा है उसमें रक्षा बंदन का त्योहार मनाया जा सकता है लेकिन कुछ गनतकार इसे भी गलत मान रहे हैं कि भदरा चाहे पाताल लोग की हो या पूचकाल की हो तो भदरा तो भदरा ही होती है ऐसे में भदरा काल में राखी नहीं बांधनी चाहिए सबी जोतिशों से बात होने के बाद लोगवानी का यह मानना है कि इस बार 11 अगस्त को बद्रा रातरी आट बावन पर समाप्त हो जाएगी ऐसे में 11 अगस्त को रातरी आट बावन से नौ पचास तक राखी बानने का सबसे श्रेष्ट महौरत है इसी महौरत में बहने अपने भाई की कलाई में राखी बान सकती है अगर 11 अगस्त को कोई बहन अपने भाई की कलाई में राखी नहीं बान पाती है तो बारा अगस को प्रातह साथ बच के दो मिनट तक उदे तिधी में पूर्णीमा होने से दिन बर भाई की इकलाई में बहने राकी बांध सकती है मद्रा में राकी बांधना उचित नहीं है तशोग व्यास इस बार रक्षा मंदन के पर्व को लेकर विवन्ट पकार की ब्रांती आ रही है वैसे शामण मैने की जो चतुर दसी आ रही है उसी दिन पूर्णीमा दस बच के 38 मिनट पर शुरू हो जाएगी जो दूसरे दिन साथ बच के दो मिनट पर रहेगी चुकि ऐसी माननेता है कि जब रक्षा मंदन के पर उपर बद्रा दी दोस होता है तब बद्रा में रक्षा मंदन या राखी बांधना उचित नहीं माना जाता है लेकिन पुछ गणितकारों का ये मानना है कि चुकि इस बार जो भद्रा है वो पाता लोग तो рख मंदन के परा परिस्टिते में जैसे कोई विश्ष परिस्टिती आएगे तो इसी परिस्टिते में शाम को पांच बच के 20 मिनट से लेकर शाम को 6 बच के 18 मिनट तक जब बद्रा का पूच काल होगा तब राकी बांदी जा सकेगी लेकिन श्रिष्ट मौरत जो बद्रा समापते के बाद ही ह राकी बांदी जा से यानि कि स्रेश्ट मौरत खास्तोर से मेहनों के लिए एक गंटे का रहेगा और वैसे अगर 12 अगस्त को भी रक्षामंदन का पर मनाये जाना है तो उदिया तिति पुर्णिमा होने से चूंकि 12 अगस्त को साथ बसकर दू मिनट तक पुर्णिमा रहेग कि में दिन भर राकी बांदी जा सकती है ऐसा कई लोगों के विचार उमर्स के बाद इस्तिति सामने आई तो आप से जैसे 11 अगस्त को यह पर्व है सर 11 अगस्त को क्या 14 है सर 11 अगस्त को चतुर दसी पुर्णिमा है दस बसकर 38 मिनिट पर पुर्णिमा शुरू हो जाएगी सुबब शुरू